बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह खैर pakistan. इस उम्मीद यकीन दुआ के साथ आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर आफियत से होंगे और यकीनन हर दिन की तरह आज की सुबह बहुत अच्छी पुरमसरत अंदाज में हुई होगी और बहुत खुशगवार आज का दिन। हम बहुत तेज़ी से गर्मियों की तरफ जा रहे हैं। बिलीव करें, सुबह सवेरे आप उठते हैं तो पता चलता है कि भाई गर्मी आ रही है, ये आ चुकी है फाइनली। और अब तो दिल करता है कि बहुत ठंडा सा पानी हो, वो इंसान बर्फ़ डाल के पानी पिए और फ़ैन भी ऑन हो। लेकिन जब आप बर्फ़ के पानी का सोचते हैं तो साथ ही आपको याद आ जाता है ना बाबा कोविड की सिचुएशन है और कोविड में तो बिल्कुल भी ठंडा पानी जो है वो नहीं पीना और बहुत ज़्यादा परहेज़ करें। खैर जी, हमेशा कहते हैं कि आप अपना ख्याल रखें, अपनी सेहत का ख्याल रखें। आप अपना ख्याल कैसे रख सकते हैं? अ, पहले तो सबसे पहले कोशिश करें कि कोविड की सिचुएशन से ना गुजरें, एस ओ पीज़ का ख्याल रखें, मास्क लगाएं, प्रॉपर सैनिटाइज़र करें अपने हाथ को बार बार, और जैसे ही घर में एंटर होते हैं फ़ौरन से अपने हाथ धोएं, मुंह वॉश करें, कपड़े चेंज करें और उसके बाद जो है बाकी फैमिली से मिलने की कोशिश करें। बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये जो तीसरी लहर आई है ये बहुत तेज़ी से स्प्रेड हो रही है और अब तो कल की जो रिपोर्ट थी उसके मुताबिक 50 ऐसे बच्चे हैं जिनमें कोविड जो है वो स्प्रेड हो चुका है और ये इस्लामाबाद की सिचुएशन है। तो इसलिए अपना और अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल करें, केयर करें। लेकिन अगर खुदा ना खास्ता आप कोविड इफेक्टिव हैं और उसके बाद जो है वो कैसे लाइफ गुजारनी है आपने, किस तरह से अपने आप को रिकवर करना है, इस पे बात करने के लिए आज हमने दावत दी है बाकिर को। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए।
जी वालेकुम।
बाकिर, हाँ, आप योगा भी कराते हैं, एक्सरसाइज भी कराते हैं, फिटनेस एक्सपर्ट भी हैं, तो इससे अच्छी टिप हमें फिटनेस एक्सपर्ट से ज़्यादा कोई नहीं दे सकता कि जब खुदा ना खास्ता, पहले तो मैंने कहा ना कि कोविड से बचें, हर हाल में कोशिश करें, लेकिन अगर आप पहले तो हम इसी बात को करते हैं कि हम किस तरह से कोविड से बच सकते हैं, मतलब हमारा इम्यूनिटी सिस्टम बेहतर होना चाहिए, हम उसको कैसे बेहतर कर सकते हैं कि कोविड जो है वो हमारे पास से गुजर जाए बस।
देखिए, जैसे कोविड के हवाले से बात हो रही है और ये भी सुनने में आया है और देखने में भी आया है, अभी रिसर्च इस पे भी हो रही है कि कोविड की जो सबसे ज़्यादा स्प्रेड होने की जो जो आसान रीज़न है वो ड्रॉपलेट्स है। जब आप बात कर रहे होते हैं तो उससे जो हवा के अंदर जो बुखारात आते हैं वो ड्रॉपलेट्स अगर आप उनको कंसीव कर लेते हैं तो आप आसानी के साथ जो है वो इफेक्टिव हो सकते हैं अगर आपका इंटरेक्शन किसी कोविड इफेक्टिव बंदे के साथ होता है। तो इसलिए मास्क तो सबसे पहले ज़रूरी है।
हम्म,
अच्छा, दूसरा ये कि अगर आपने कोविड का कोई वायरस जो है उसको कंसीव कर लिया है तो आपकी इम्यूनिटी लेवल जो है सेकंड लेवल पे आती है। वो इतनी वो इतनी मजबूत होनी चाहिए कि वो उसको बर्दाश्त कर सके, उसके ख़िलाफ़ जो है वो अपना इम्यून सिस्टम को जो है ना वो एक्टिव कर सके।
सही।
तो वो उसके लिए आपका जो है ना कोई हेल्दी लाइफस्टाइल होना चाहिए, कोई फिजिकल एक्टिविटी होनी चाहिए, चाहे वो योगा हो, चाहे वो जिम हो, चाहे वो वॉक हो।
हम्म।
अच्छा, अगर आप अब थर्ड लेवल पे
अच्छा, अगर हम वॉक की भी बात करते हैं, बिलफर्ज हम वॉक करें तो डेली कितनी देर जो है वो वॉक करनी चाहिए, मतलब कितना?
मिनट्स होने चाहिए?
अच्छा, वो एटलीस्ट 20 मिनट के बाद से जो है ना आपकी बॉडी जो है ना वो वार्म अप होती है और 20 मिनट के बाद आप जितना वॉक करेंगे उतना ही आपकी जो है वो जो कैलोरीज है वो आसानी के साथ बर्न होगी।
हम्म, ठीक।
उससे पहले जो है उससे बॉडी वार्म अप हो रही होती है, हल्की फुल्की।
और हम मोस्टली 20 मिनट के बाद वॉक छोड़ देते हैं।
हाँ, जब हमारी कैलोरीज बर्न होना शुरू होती हैं, एक्चुअली जो काम शुरू होता है, जहाँ से स्टार्ट होता है, वहाँ पे फिर हमारा जो है वो इख्तिताम हो जाता है वॉक का कि जी आधा घंटा हो गया बहुत है। तो मेरे ख्याल में 20 से मिनट से लेके 40-45 मिनट तक वो मस्ट करनी चाहिए। ये भी नहीं होना चाहिए कि आप 2 घंटे या 3 घंटे जो है वो वॉक ही वॉक कर रहे हैं।
हम्म,
अच्छा, मैं ये कह रहा था कि अब अगर हमने जो है ना वो किसी इंसान को जो है वो कोविड जो है वो इफेक्टिव हो गया तो अब वो क्या करे, तो उसके लिए वो ब्रीदिंग कर सके, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा फिजिकली एक्टिविटी तो नहीं कर सकता, बाहर भी नहीं जा सकता, स्प्रेड भी नहीं करना।
ठीक।
तो सबसे ज़्यादा अच्छी बात यह है कि वो अपने कमरे में रूम के अंदर बैठ के योगा की जो ब्रीदिंग एक्सरसाइजेज है उनको तलाश करें, उनको देखें, उनको समझें और उनको करने की कोशिश करें।
तो YouTube से अगर हम फर्ज करें देख लेते हैं तो क्या हम वैसे सेम मतलब हमें लगता है कि हम ये कर सकते हैं और वो हम ठीक करें, हमें कैसे पता चलेगा?
प्राणायाम।
क्योंकि जब आप exercise करते हैं तो जब आप जिम जाते हैं तो आपको जिम जिम में जब आप exercise स्टार्ट करते हैं तो आपको पता चलता है कि आप अपने किस चीज़ पे वजन जो है वो ज़्यादा दे रहे हैं, ठीक है।
जी जी।
YouTube आपको ये चीज़ें नहीं बताता है। तो सेम जब हम ब्रीदिंग exercise करते हैं, हम YouTube से देखते हैं, तो क्या वो बिल्कुल सही बता रहा होता है हमें?
आ, नहीं, वो मुकम्मल नहीं बता रहा होता, लेकिन ये है कि उसमें काफ़ी कुछ आप जो है ना वो समझ सकते हैं।
हम्म।
हाँ, ब्रीदिंग थोड़ी सी टेक्निकल होती है। ब्रीदिंग मैंने देखी है कि बहुत ही कम है, ये वो है वो अवेलेबल है YouTube पे और बाकी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर। उस पर काम करने की ज़रूरत है। अब अब मैं आपको ये बताता हूँ कि आप जो है ना वो ब्रीदिंग जो है ना वो कर किस तरह सकते हैं और कौन-कौन सी ब्रीदिंग है। काफ़ी सारी ब्रीदिंग्स हैं, उनमें से एक जो आसान वाली प्राणायाम है वो है कपालभाति, यानी कि आपने अपने आप को स्ट्रेट रखना है और सीधे बैठना है और रीढ़ की हड्डी को जो है ना वो बिल्कुल ऐसे इरेक्ट रखना है, यानी कि तनाव में रहेगी ताकि आपकी,
हम्म। मतलब हम बैठते हुए भी ऐसे नहीं बैठते, यूं झुक के बैठते हैं हम लोग, पता नहीं क्यों।
हाँ जी, ऐसे जैसे मैं भी अभी ऐसे बैठा हुआ था, अब ये देखिए ऐसे हो गए हम लोग।
हाँ, मतलब लाइक हम ऐसे क्यों नहीं बैठते, हम यूं झुक के क्यों बैठते हैं? इतनी जल्दी बुढ़े होने का शौक है हम लोगों को।
<laughs> अच्छा, ये हो गया। तो अब इस इस पोजीशन में ये होता है कि जो आपकी बॉडी का वेट है, जो शोल्डर और सर का जितना भी वेट है, वो जो है वो आपकी हड्डी के ऊपर कन्वर्ट हो जाता है और मसल्स पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है और आपकी बॉडी के इंटरनल जो ऑर्गन्स हैं, स्पेशली जो लंग है, उसको ज़्यादा ब्रेथ इन और आउट करने के लिए ज़्यादा स्पेस मिल जाती है।
सही।
वो जो चैम्बर है वो काफ़ी बड़ा हो जाता है इसमें।
सही।
अच्छा, ये देखिए, इसमें हमने एक्सहेल करनी है, इनहेल नहीं करेंगे। एक्सहेल हम खुद ही जो है वो कर रहे हैं और इनहेल नहीं कर रहे। इनहेल ऑटोमेटिकली वैक्यूम प्रोसेस के थ्रू हो रही है, ये देखिए। और इसमें आपने एक काम ब्रीदिंग किया और दूसरा काम मसल्स किया। लोअर बेली के, पेट के नीचे वाले हिस्से के मसल्स को आपने अंदर की तरफ खींचना है। जो ही वो आपके अंदर की तरफ होंगे, टमी टक इन होगा, ब्रेथ आउट हो जाएगी। जी, ये देखिएगा,
हम्म।
ठीक।
इसको मीडियम पेस के साथ करेंगे तो हम आसानी से सीख सकेंगे। फिर उसके बाद जब हम इसके ऊपर काफ़ी इसके मुशाक हो जाएंगे मीडियम पेस के साथ, तो फिर हम इसको तेज़ भी कर सकते हैं। ये दो मिनट से लेके पाँच मिनट दस मिनट तक आप मुसलसल कर सकते हैं। शुरू में कोशिश करें कि इसको आप थर्टी सेकेंड और एक मिनट से जो है ना वो स्टार्ट करिए, एक नॉर्मल उन लोगों के लिए।
ठीक।
जो लोग इससे इफ़ेक्ट हो चुके हैं कोविड से, वो अपना
मतलब जैसे जैसे अब बहुत सारे लोग हैं, अगर हमारे अपने हम मीडिया हाउसेस की बात करें तो मेरे ख्याल में नाइन्टी परसेंट लोग जो हैं उनको कोविड हो चुका है। उसके बाद लोग फ़ौरन कहते हैं कि यार हमें ब्रीथिंग में बहुत ज़्यादा इशू आ रहा है, हम सांस लेते हैं हमें पता चलता है कि हमारे लंग्स इफेक्ट हो चुके हैं, हम उससे से सांस नहीं ले पा रहे हैं, या फिर थोड़ा चलते हैं तो उन्हें बहुत ज़्यादा सांस फूलना शुरू हो जाती है। ये वाले इश्यूज जो हैं बहुत ज़्यादा लोगों में बिल्ड हो रहे हैं।
इसका इलाज तो मैं बता सकता हूँ आपको। इसके में इसका दूसरा एक प्राणायाम भी आ जाता है इसके साथ। प्राणायामी ब्रीदिंग ही योगा के अंदर आज हम सिर्फ फोकस कर रहे हैं कोविड के हवाले से, और उसमें सिर्फ ब्रीदिंग ही को फोकस कर रहे हैं। पहली ब्रीदिंग मैंने आपको बताई कपाल भारती, जो कि एक वैक्यूम प्रोसेस के थ्रू आप जो है उसको इंक्रीज़ कर सकते हैं। इससे होता क्या कि आपकी लंग्स के जो मसल्स हैं, लंग्स के इर्द गिर्द की जो लेयर्स हैं वो मजबूत हो जाती हैं, वो आसानी के साथ जो है ना वो कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन के प्रोसेस से आती हैं, जिससे जो है ना वो उसके अंदर जो है ना स्ट्रेंथन आ जाए। और अगर कोई वायरस इस पर अफेक्ट करता भी है तो लंग्स पे एटलीस्ट इतना नहीं हो सकता। मैं आपको कपाल भारती दोबारा बताता हूँ।
और ये कित, कितनी मिनट तक करनी चाहिए ये exercise?
देखिए ये ये आप शुरू में स्टार्ट करेंगे थर्टी सेकेंड से लेके जो है लेटर ऑन आप इसको फोर फाइव मिनट तक कर सकते हैं।
ठीक है, ठीक है,
ये एक होगी।
ठीक।
सेकंड ब्रेथ है उज्जाई ब्रीदिंग। उज्जाई ब्रीदिंग में हम दो चीज़ें करते हैं, एक तो इसके अंदर साउंड क्रिएट होती है और दूसरा हम इसके अंदर लंग्स का इस्तेमाल करते हैं, फेफड़ों का इस्तेमाल करते हैं। इससे पहले वाली कपाल भारती के अंदर हम फेफड़ों का इस्तेमाल कर रहे थे, लेकिन उसके साथ ही हम अपने लोअर,
और ये किस मतलब एज ग्रुप क्या होगा, मतलब किस एज से किस एज के लोग ये कर सकते हैं?
अच्छा ये आठ साल से लेके जो है ना सौ साल तक के लोग जो है ना आराम से कर सकते हैं, क्योंकि ब्रीदिंग तो लेना एक, एक नॉर्मल प्रोसेस है।
ठीक है, ठीक, सही,
हम उसको थोड़ा सा इंटेंसिफाई इसलिए कर लेते हैं ब्रीदिंग को ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा ब्रेथ को इन करें और उसके अंदर जो ऑक्सीजन है उसको अपने बॉडी का हिस्सा बनाएं और कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज़ करें।
ठीक,
ये वो हम योगा के जब प्राणायाम के थ्रू करते हैं तो फिर आसानी के साथ कर सकते हैं।
ठीक।
अदरवाइज़ हम जो ब्रीदिंग कर रहे होते हैं उसके अंदर बहुत कम, वो शैलो ब्रीदिंग होती है, ऊपर ऊपर से आप ब्रेथ कर रहे होते हैं, डीप ब्रीदिंग नहीं कर रहे होते। अच्छा, डीप ब्रीदिंग के लिए अभी हम उज्जाई ब्रीदिंग की तरफ जा रहे हैं। ये देखिएगा,
कि हम इनहेल करें एक्सहेल करें, मुझे समझ नहीं आ रही। इनहेल करें, ओके, ठीक,
एक तो इनहेल कर रहे हैं, दूसरी आवाज़ आ रही है, तीसरा लोअर बेली की ब्रीदिंग में, यानी कि इसके मसल्स, पेट की मसल जो है ना अंदर बाहर नहीं हो रहे, जो कि पहले वाले में हो रहे थे, अगर आपने वो कैमरे ने दिखाए हों।
ठीक है, हाँ,
इसके अंदर आप लंग्स को कर सकते हैं, फेफड़े, फेफड़ों को जो है ना उसकी एक्सपेंशन इनहेल के साथ और मैक्सिमम उसको टाइम के लिए रखें, फिर उसको होल्ड करने के बाद उसकी कॉन्ट्रैक्शन।
ताकि सारी की सारी कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो आपकी बॉडी से रिलीज़ हो सके और सारी अच्छी ऑक्सीजन गैस जो है बॉडी के अंदर जो है ना वो एब्जॉर्ब हो सके। उसे एब्जॉर्प्शन के लिए कुछ लम्हे चाहिए होते हैं।
ठीक, सही।
मैं पाँच सेकंड
अगर आप कोविड इफेक्टिव हैं तो उसे कितने अरसे के बाद आपको दोबारा अपनी exercise स्टार्ट कर लेनी चाहिए?
देखिए आप उसके साथ जो है ना वो बहुत ज़्यादा मैंने देखे हैं केसेस हैं कि जो लोग जो है ना काफ़ी जो है ना वो वीक हो जाते हैं, लेकिन उस उनको छोड़ना जी उसको उस कमज़ोरी को जो है ना आपने अपनी कमज़ोरी नहीं बनाना, फ़ौरन ही स्टार्ट कर लेने चाहिए जो भी आपका रूटीन है उस रूटीन के साथ।
हाँ, वीकनेस फील करने लगते हैं। ठीक, मतलब ड्यूरिंग कोविड आपको स्टार्ट कर देनी चाहिए या कोविड के एंड पे?
नहीं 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 उसकी रिकवरी के बाद, रिकवरी के बाद बीस इक्कीस दिन पच्चीस दिन जो है ना फर्स्ट डिटेक्शन होती है बीस इक्कीस दिन के बाद से ऑलमोस्ट कोविड उसमें, हाँ जी, उसके बाद चार पाँच दिन जो है ना अपनी अच्छी सी डाइट को जो है ना वो करें, ज़्यादा से ज़्यादा फैट को लोड करें बॉडी के अंदर जो है, और प्रोटीन्स को भी लें, और फिर जो भी वर्कआउट कर रहे थे आप उसको दोबारा अपनी रूटीन में लें, योगा कर रहे हैं, जिम कर रहे हैं या वॉक कर रहे हैं, जो भी है उसमें अगर आप छोड़ेंगे तो फिर आप मज़ीद वीक ही होते जा रहे होंगे।
ठीक है, मतलब फोर्टीन डेज तो आपको मस्ट रुकना है। हम्म, ठीक।
आपकी रिकवरी बहुत जल्दी मुमकिन है दो तीन महीने के अंदर, लेकिन वो फिजिकल उस रिजीम के अंदर रहते हुए और अच्छी डाइट के साथ।
सेवेंटी ईयर से जो लोग ज़्यादा हैं उन पे जब कोविड का असर आता है तो वो ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं, वो रिकवर बहुत मुश्किल से करते हैं। उसकी रीज़न क्या उनकी exercise ना होना है या उनकी एज है?
एज एज के साथ क्योंकि इम्यूनिटी कम हो जाती है तो ऑफ कोर्स जो रीज़न बनती है वो इम्यूनिटी का कम होना है, और वो उस एज में ज़्यादातर लोगों की जो है ना वो इम्यूनिटी नहीं होती, क्योंकि वो आ, हमारे यहाँ इस तरह का रिवाज नहीं है कि exercise जो है ना उसको मुसलसल कंटिन्यू रखा जाए आखिरी उम्र तक।
हम्म।
और लेटर एज में जो ही बच्चों की शादियाँ हो जाती हैं, बड़े हो जाते हैं, उसके बाद जो है ना वालिदैन आप देखें कि वो exercise वगैरह जो है ना वो छोड़ देते हैं। हार्डली बड़ी मुश्किल से जो है ना चहलकदमी कर ली या कुछ बागबानी कर ली, थोड़ी सी किचन गार्डनिंग कर ली घर के सामने।
हालांकि गार्डनिंग एक अच्छा अमल है, वो करनी चाहिए।
नहीं, लेकिन बहुत अच्छा अमल है, लेकिन वो मसल को स्ट्रेंथ करने के लिए, आपके फेफड़ों के लिए, लंग्स के लिए जो है ना वो वॉक करना है और जॉगिंग करनी है और योगा करना है और ब्रीदिंग एक्सरसाइजिंग करनी है या कार्डियो करना है, जिसको हम कह सकते हैं हाई इंटेंसिटी इंटरवल ट्रेनिंग जो है ना वो करनी चाहिए।
हम्म।
वो आपके फेफड़ों को जो मजबूत करती है। तो हमारे यहाँ तो एक एज का रीज़न हो गया, दूसरा फिर पोल्यूशन इतनी है जो इसके अंदर हवा में है, फिर डस्ट है, फिर केमिकल्स हैं, फिर exercise ना करना है, ये सारी मिला के आपके फेफड़ों को काफ़ी वीक बना देती हैं, जिसकी वजह से जो है वो ईजिली कोविड जो है वो लंग्स पे जो है ना वो अफेक्ट अफेक्ट करता है।
हम्म।
इसके अलावा भी करता है, मेमोरी पे भी करता है, हार्ट पे भी करता है। जिन लोगों को हार्ट कार्डियक अरेस्ट हो जाता है और वो कोविड के केसेस में उनको जो है ना वो डाल दिया जाता है, उसकी रीज़न यही होती है कि पहले कोविड होता है और वो कोविड जो अफेक्ट जो है ना वो आपके हार्ट पे करता है, समटाइम वो ब्रेन पे, मेमोरी पे करता है, फिर ज़्यादातर लोगों को लंग्स में करता है। लंग्स की मैंने आपको वजह बता दी है, खाना पीना हमारा, पोल्यूशन, एज और exercise ना करना है। और स्पेशली ब्रीदिंग एक्सरसाइजेज जो है वो तो हम लोग बिल्कुल नहीं करते, शैलो ब्रीदिंग करते हैं। और किसी कोई भी ऐसी exercise नहीं है जिसके अंदर हम प्रॉपर जो है ना वो डीप ब्रेथ कर सकें, एक्सेप्ट जो है वो योगा या इसके अलावा कुछ और जो रिलैक्सिंग एक्सरसाइजेज हैं। तो इसलिए ब्रीदिंग करना जो है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली इस इस कोविड के लिए जो है और इम्यूनिटी को करने के लिए।
सही। और स्पेशली एक एज लिमिट जब आपकी आ जाती है तो उसमें आपको हर हाल में चहलकदमी करनी चाहिए।
हाँ, उसके अलावा आपको जो है ना अपनी बॉडी को जो है ना वो हाइड्रेट रखने की ज़रूरत है, पानी पीना चाहिए और सिंपल पानी, सादा पानी पीने से ज़्यादा बेहतर है कि आप कुछ एक आध कप जो है वो ग्रीन टी ले लें। फिर उसके अलावा फिर आप ऑलिव के पत्ते लेके उनको बॉईल करके वो उसकी टी बना सकते हैं। फिर कोई वाइल्ड थाइम है, टुमोरो टाइप चीज़ें हैं, सी बकथॉर्न है, इस तरह की बहुत सी टीज़ अभी मार्केट के अंदर अवेलेबल है, मोरिंगा टीज़ है। तो इनके साथ आप अपने दिन में तीन बार, चार बार, पाँच बार आप जब भी पिएँ तो एक एक गिलास जो है डिफरेंट किस्म की जो है वो टीज़ को इस्तेमाल कर लें, उससे आपकी इम्यूनिटी जो है वो इंक्रीज़ होगी और उनके जि, जितने भी अच्छे बेनिफिट्स हैं।
हम्म। ग्रीन टी आपकी इम्यूनिटी को बेहतर करती है बेसिकली?
मैं सिर्फ ग्रीन टी की बात नहीं कर रहा, मैं सारे सारी टीज़।
नहीं, मैंने वैसे एक, नहीं नहीं मैंने मैंने एक ग्रीन टी स्पेसिफिक इसलिए पूछा है कि हमारे यहाँ मिथ बनी हुई है कि आप जितना ग्रीन टी पियेंगे आपकी जो है वो वेट रिड्यूस होगा और उसके साथ आपकी इम्यूनिटी बेहतर होगी, इसलिए मैं पूछना चाह रही हूँ ये बात।
नहीं जी, ग्रीन टी का जो ना मैं बिल्कुल क्लियरली बता दूं, मैंने भी जो चार पांच टीज़ के बारे में आपको बताया, इनमें से कोई भी जो है वो वेट कम करने के लिए नहीं है, वेट लॉस के लिए नहीं है।
मतलब ग्रीन टी कहीं वेट कम नहीं करती, मतलब लोग जो कहते हैं कि हम
नहीं, कहीं भी इसमें कोई मेडिकली मुझे तो को, कोई ऐसा इंग्रेडिएंट्स नहीं मिला, कोई इसका जूस ऐसा नहीं मिला जिस पे रिसर्च हुई हो और बताया गया हो कि ये वाले इस जो है वाइटामिन्स की वजह से या मिनरल्स की वजह से, कंपाउंड की वजह से जो ना वेट कम होता है। आज तक दुनिया में तो कहीं भी नहीं आया। हाँ, ये ये मिथ है और हमारे आबाओ अजदाद से चल रहे हैं।
बनी हुई है, हम तो लेमन डाल डाल के उसमें पी रहे होते हैं जी हमारा वेट रिड्यूस करेगा।
लेमन के साथ तो ये उसके अंदर तो अच्छे खासे विटामिन सी भी होता है, वो आपकी बॉडी को बेहतर करता है, इम्यूनिटी आपकी वो भी इंक्रीज करता है। ये वाली बाकी जो चीज़ें होती हैं, सिनामोन उसके अंदर डाल दिया, लेमन डाल दी, हल्दी डाल दी, ये चीज़ें आपके जो मेटाबॉलिक रेट है उसको इंक्रीज़ करते हैं।
ठीक।
उसके साथ फिर ये होता है कि आप जो कुछ भी खाते हैं वो ईजिली डाइजेस्ट हो जाता है, आपकी बॉडी का हिस्सा बन जाता है और वो फैट को एज ए फैट जो है ना उस एनर्जी को स्टोर करने की बजाय उसको वो बर्न कर देता है।
सही।
तो इसलिए वो ये बहुत अच्छी चीज़ है। हाँ, जो बाकी ग्रीन टी है वो बल्कि आपकी बॉडी के अंदर ये देखें जितनी हम ग्रीन टीज़ पियेंगे वो सारे आपका जो है वो यूरिनेशन के थ्रू बाहर निकलेंगे। उसके साथ वो बहुत अच्छे आपके बॉडी के अंदर जो मल्टी विटामिन हैं और मिनरल्स हैं, specially potassium, calcium, vitamin C, उनको भी साथ जो है बॉडी से बाहर निकाल देते हैं, उनकी कमी पैदा हो जाती है। अगर आप चार चार पाँच पाँच कप जो है ना वो ग्रीन टी पी रही हैं वेट पे, तो फिर आपको अपने मिनरल्स पे और विटामिन पे भी काम करने की ज़रूरत है।
अच्छा।
अपने डॉक्टर्स को चेक करवाएं, उनकी रिपोर्ट्स लें और
मतलब एज यूजुअल डॉक्टर खुद ना बने।
डॉक्टर खुद ना बने। और ग्रीन टी जो है ना वो बहुत ज़्यादा पीना जो है वो बिल्कुल ठीक नहीं है, बल्कि नुकसानदेह है आपके लिए। उसके साथ आपको फिर मल्टी विटामिन्स भी लेने पड़ेंगे, वरना फिर आपके अंदर उन चीज़ों की कमी हो जाएगी, फिर आपको नींद नहीं आएगी, मूड स्विंग होंगे, वीकनेस हो जाएंगी, हड्डियाँ कमज़ोर, कैल्शियम बॉडी से निकल जाएगा।
सही।
तो ये सारी चीज़ें जो है ना इनको रोकने के लिए ज़रूरी है कि आप दो तीन चार कप जो है ना वो ग्रीन टी के बजाय जो है ना एक ग्रीन टी पी लें, एक ऑलिव, एक डिफरेंट किस्म की कर लें, लेकिन एक वो उसके साथ जिस हर चीज़ को कहते हैं ना बैलेंस होना चाहिए। बैलेंस डाइट की तरह इन टीज़ के अंदर भी जो है ना वो बैलेंस होना चाहिए और खाली सादा पानी पीने से बेहतर है कि टीज़ पी ले लिया जाए ताकि उसके कुछ मिनरल्स भी आपके बॉडी के अंदर।
ठीक है, मतलब कि बैलेंस रख के चलें हर चीज़ को, बैलेंस बहुत ज़रूरी है लाइफ।
जी, आपके जैसे आठ से दस ग्लासेस रिकमेंडेड है पानी के एक दिन के अंदर, चौबीस घंटे के अंदर डब्ल्यू एच ओ के स्टडीज़ के मुताबिक, तो उसमें से चार पाँच तो आप ऐसे कर सकते हैं ना कि डिफरेंट किस्म की जो है ना उनको टीज बने। फिर बाकी जो आपके पास चार गिलास या आठ छः गिलास बच जाते हैं पूरा दस गिलास बनाने के लिए, वो फिर आप सादा पानी के साथ पूरा किया जा सकता है।
ठीक है, और वैसे अगर हम सादे पानी की बात करें तो हमें दिन में कितना इंटेक करना चाहिए एक सादे पानी का?
साढ़े जी साढ़े तीन से चार लीटर बनता है। एक लीटर के अंदर जो है ना वो तीन गिलासेस होते हैं, तो इस तरीके से आपसे बारह गिलासेस तकरीबन तीन तीन के हिसाब से वो आपके बारह गिलासेस बन जाते हैं।
ठीक है, बारह से
बारह गिलास जो है ना, क्योंकि एक गिलास जो है वो टू फिफ्टी एम एल का नहीं होता, उससे बड़ा ही होता है, तीन सौ पंद्रह एम एल का या तीन सौ पंद्रह बीस एम एल का होता है।
हम्म
तो एक लीटर में तीन गिलासेस जाके बनते हैं। ये कॉन्सेप्ट भी गलत है कि चार glasses is equal to one litre जो होते हैं। आप मेजर करके देख लीजिएगा किसी दिन वो ही <laughs> जी जी मैं एग्जैक्टली मैं आपको ये इसका तो ये, इसके साथ फिर आप चाय हो जाएगी, पानी के फ्यू
ठीक है, सही, वो मुझे लग रहा है आपने मेयर किया हुआ है, इसलिए हमें सही एक्यूरेट जो है वो चीज़ें बता रहे हैं आप। हाँ, इंक्लूड देखिए चाय हो गई जिसमें हम जूसेस ले लेते हैं, फ्रेश जूस ले लेते हैं, शेक्स ले लेते हैं, हम लोग ग्रीन टी इंक्लूड कर लें, उसमें कॉफ़ी इंक्लूड कर लें, तो इन सब में भी तो पानी होता है ना।
जूसेस लोगे, कॉफ़ी हो जी वही ना, चार ग्लासेस अगर आप जो है ना वो टीज़ के रख लेते हैं और चार ग्लासेस आप जो हैं वो जूस के, टी के या कॉफ़ी के बना लेते हैं या स्मूदीज़ की बना लेते हैं, तो ये फिर आपके एट ग्लासेस हो जाते हैं। बाकी एक दो गिलास आप सादे पानी के ले लें तो ten glasses is quite enough, जो कि आपके साढ़े तीन लीटर के करीब जाके बन जाएगा।
ठीक है, अच्छा आखिरी सवाल, उसके बाद ब्रेक की तरफ जाना है हमें।
जी।
अ, जो हम कॉफ़ी पीते हैं, ब्लैक कॉफ़ी या जो हम मिल्क के साथ ऐड करते हैं कॉफ़ी, वो कौन सी आपकी सेहत को ज़्यादा बेहतर रखती है?
ब्लैक कॉफ़ी जो है अगर आप उसके लिए वेट लॉस करने के लिए करना चाह रहे हैं तो ब्लैक कॉफ़ी काफ़ी बेहतर है। और exercise से पहले आप वो ले लें आधा घंटा और उसके बाद जाके अपना वर्कआउट स्टार्ट कर लें, चाहे जो भी है। वॉक को भी मैं वर्कआउट ही में काउंट करूँगा, योगा को भी और जिम को भी। उससे योगा कि आपका जो ही कॉफ़ी लेते हैं तो मेटाबॉलिज्म, वही मेटाबॉलिक रेट जो है ना वो इंक्रीज़ होना शुरू हो जाता है। फिर जब आप जाके वो वर्कआउट और करते हैं तो फिर और वो इंक्रीज़ हो जाता है और कैलोरीज जो है ना ईजिली बर्न होना शुरू हो जाती हैं। और स्पेशली वो वाली कैलोरीज जो स्टबर्न एरियाज़ में होते हैं, आपकी बेली के इर्द गिर्द के एरिया के अंदर जो है ना वो सख्त वाली कैलोरीज होती हैं, फैट्स होते हैं और वो मुश्किल से जलते हैं। अगर आप उनको मेटाबॉलिक के साथ और डाइट के साथ मिला के और वर्कआउट के साथ मिला के करें तो आसानी के साथ हम उनको टारगेट कर सकते हैं।
सही, thank you, बहुत शुक्रिया बाकिर।
Thank you.
वेल जी, ये थी आज की बातें आपको बताने के लिए कि कोविड से अगर आप खुदा ना खास्ता इफेक्टिव हैं तो आप किस तरह अपनी सेहत को बचा सकते हैं। वक्त होता है ब्रेक का, ब्रेक के बाद पैनल को चेंज करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। Subah Bakhair Pakistan.
ऑलराइट, वेलकम बैक एक दफ़ा से फिर खुश आमदीद कहेंगे आप लोगों को। वेल Subah Bakhair Pakistan और जैसे कि मैंने कहा था कि पैनल चेंज करेंगे, बहुत ज़्यादा चर्चा है भाई वीलॉग का और ब्लॉग्स का, क्या चीज़ है ये, ब्लॉगर्स क्या होते हैं, क्या करते हैं ये लोग, क्या डिफरेंट चल रहा है। और एक टाइम पीरियड था जब हम देखते थे कि अखबार का दौर है, हर घर में जो अखबार पढ़ी जाती थी, हमारे पेरेंट्स जो है वो सुबह सवेरे उठ के अखबार पढ़ते थे, हॉकर आता था घर में अखबार फेंक के जाता था। वो टाइम पीरियड गुजरा तो हमारे पास मीडिया का दौर आ गया कि अब सुबह सवेरे उठते ही आपके घरों में टीवी ऑन होना शुरू हुआ। और ये खैर ये टाइम पीरियड बहुत बहुत ही बचपन की अगर मैं बात करूँ अपने, तो मॉर्निंग शो हुआ करते थे और उस टाइम एक ही मॉर्निंग शो चला करता था pakistan टेलीविज़न पे, जो मुस्तंसर हुसैन तारड़ साहब क्या करते थे, हम चाचा जी के नाम से आज भी याद करते हैं। फिर थोड़ा आगे चलते जाएँ तो यही चीज़ें मेच्योर होती गई और मीडिया की तरफ आई, लेकिन उसके बाद से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के साथ साथ डिजिटल मीडिया बहुत इन हुआ। अब डिजिटल मीडिया ने क्या क्या कमाल कराए हैं उसको डिजिटल मीडिया में हम इंक्लूड करेंगे, स्पेशली जो आपकी यूट्यूबर्स हैं वो अब आप देखते हैं कि आजकल यूट्यूबर्स बहुत ज़्यादा इन हैं और डिफरेंट चीज़ें हो रही हैं, YouTube पे मुख्तलिफ चीज़ें बनाई जा रही हैं, फिर वही चीज़ें आपके जो मुख्तलिफ हम कहेंगे मीडियम्स हैं उस पर यूज़ किए जाते हैं, उस पर शेयर किए जाते हैं। ये सब चीज़ें आज हमने डिस्कस करनी है कि बेसिकली ये है क्या और इसका फ़ायदा क्या हो रहा है, यूथ को इसका क्या फ़ायदा है, मतलब अगर आपको कुछ नहीं मिल रहा तो क्या आप ये कर रहे हैं या आप एक अच्छे और एक पॉजिटिव कंटेंट के साथ ये चीज़ें बना रहे हैं। इसके लिए आज हमने दो यंगस्टर्स को दावत दी है यहाँ पर, जिनका अपना ताल्लुक रेडियो से भी है। फैसल, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम, बहुत शुक्रिया, बहुत कुछ करते हैं आप, उस पर हम डिस्कशन करेंगे।
वालेकुम अस्सलाम। Thank you.
और उनके साथ हदीका, हदीका का ताल्लुक भी रेडियो से। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम, बहुत शुक्रिया आप दोनों आए।
वालेकुम अस्सलाम। Thank you very much for calling ma'am.
अच्छा, रेडियो के अलावा ये जो एक नई चीज़ सामने आई जिसका मैंने जिक्र किया, पहले हम लेडीज़ फर्स्ट कर लें एज यूजुअल, क्योंकि लेडीज़ फर्स्ट, ठीक है।
All yours.
क्या मतलब क्या है ये वीलॉग, क्या है, ब्लॉगर्स क्या होते हैं बेसिकली, ये है क्या?
ब्लॉग और वीलॉग जो है दो डिफरेंट चीज़ें हैं। ब्लॉग ये है कि आप जो कंटेंट लिखते हैं, ब्लॉग का मीनिंग जो है, जो अब अगर हम एब्रीविएशन की बात करें तो उसका ये है कि better listing on Google.
हम्म हम्म
Google पे आप जो चीज़ सर्च कर रहे हो आपको उसमें बहुत से पूरी लिस्ट आपको वो दिखा देता है, लेकिन टॉप पर जो चीज़ आएगी जो बाकी सबसे बेहतर होगी, कंटेंट उसमें अच्छा होगा, आपके मुताबिक होगा और हर चीज़ उसमें कंप्लीट होगी, दैट्स कॉल्ड द ब्लॉग.
हम्म ठीक, मतलब लाइक हम जैसे कोई भी चीज़ सर्च करनी होती है, लाइक जैसे ख़वातीन का आलमी दिन था, मैंने खुद कुछ लिखना था तो मुझे दस चीज़ें जो है वो सर्च करनी पड़ गई कि क्या चीज़ इसमें बेहतर है, प्रोडक्टिव चीज़ क्या है बेसिकली।
और वीलॉग जो है, बिल्कुल बिल्कुल।
तो इस तरह से लिखने ढूंढने के बाद, हम सर्च करने के बाद कोई चीज़ की तरफ जाते हैं लिखने के।
फिर उसके बाद ये है कि कंटेंट आप जो है जिसमें आपका इंटरेस्ट है, जो आप लिख रहे हो, और उसमें लिखने में भी दो चीज़ें हैं कि वो ऑडियंस के लिए एंगेजिंग हो और एंटरटेनिंग हो।
ठीक,
बिल्कुल। और वही जो ब्लॉग आप लिख रहे हैं उसके बाद आप अपना अगर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के थ्रू एक अगर एप्लीकेशन बनाते हैं या कोई Website बनाते हैं तो उसको वीलॉगिंग बोलते हैं, जिस पर आप डेली बेसिस पे अपनी वीडियोस जो हैं वो पोस्ट कर रहे होते हैं।
ठीक। ठीक है, और वो मुख्तलिफ टाइप की पोस्ट हैं, ठीक है, कुछ भी हो सकता है उसमें।
बिल्कुल।
अच्छा, जैसे फैसल मैंने अभी शुरू में बात की कि हम एक पॉजिटिव कंटेंट कैसे दे सकते हैं, सबसे मेन पॉइंट ये है कि हम देखते हैं हर चीज़ ही आजकल इन हुई हुई है, आपने बस एक थंबनेल लगा दी है, माजरत के साथ थंबनेल भी हमें नहीं लगाने आते ढंग के, मतलब हमने थंबनेल कुछ लगाया हुआ होता है, जब हम अंदर उस वीडियो को क्लिक करते हैं तो उसके अंदर ऐसी कोई चीज़ ही नहीं होती, मतलब आपको समझ ही नहीं आता कि आपको थंबनेल भी नहीं लगाने आते भाई।
एग्जैक्टली वही बात यही है और इसके लिए कि थोड़ी सी आ, सीखने की ज़रूरत है।
हम्म।
अब तो ये कि जिसके पास कैमरा है, फ़ोन है, वो हमेशा शुरू हो जाता है और कुछ ना कुछ वीलॉग्स बना देता है आ, जो कि लोग इतने पसंद नहीं करते। मैं तो ये कहता हूँ कि कंटेंट थोड़ा हो लेकिन अच्छा हो, अपीलिंग हो, और उसको अपीलिंग बनाने के लिए जो चीज़ें ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है रिसर्च।
हम्म।
सबसे पहले आप रिसर्च करें कि आज का जो मैं वीलॉग बना रहा हूँ या बना रही हूँ वो किस टॉपिक पे है, क्या बना रही हूँ, उसके लिए इक्विपमेंट कौन सी यूज़ हो रही है, कितना अपीलिंग उसको बनाना है, और उसको प्रेजेंट करने के लिए the most important thing is thumbnail.
हम्म।
ठीक है, थंबनेल में आप वो अपने पूरे वीलॉग की एक समरी दे देते हैं कि this is my vlog, आप देखें और एंजॉय करें। हम्म
ठीक, मतलब कि वही चीज़ होनी चाहिए जो अंदर भी है, मतलब आपने ऐसी कोई चीज़ लगा दी कि अंदर कुछ भी नहीं था उसके और आपने बाहर एक अट्रैक्टिव सा जो है वो थंबनेल लगा दिया, कोई तीस मिनट हमने ज़ाया कर दिया और पता चला कि अंदर कोई प्रोडक्टिव चीज़ नहीं थी।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली वो एक बहुत फनी सी चीज़ थी ना कि मियाँ और बीवी में अलहदगी हो गई, तो वो लगा है, वो आप देख रहे हैं यार किसकी अलहदगी, दो फेमस स्टार्स हैं।
हाँ।
फिर वीलॉग के अंदर जाके आपको पता चलता है कि इनका एक नया ड्रामा सीरियल आ रहा है जिसमें इनकी अलहदगी हो गई है। <laughs> तो मतलब अब व्यूज़ के लिए कुछ भी कर देते हैं लोग, मतलब अपने आप को फेमस करने की कुछ भी कर देते हैं।
हाँ।
लेकिन ये बीइंग ए रिस्पॉन्सिबल सिटीजन हमारी सिविक ड्यूटी भी है कि अगर आप जो चीज़ कंटेंट बना रहे हैं उसको ऐसा बनाएं कि जो लोगों को मिसलीड ना करे और एग्जैक्टली वो इन्फॉर्मेशन दे।
कौन सिखाएगा? मतलब सबसे ज्यादा प्रॉब्लम तो ये, जैसे अब हम मीडिया में हम तो सीख के या हमें सिखा के यहाँ बिठाया गया, अब ये YouTube का मामला ऐसे यहाँ किसी को भी नहीं सिखाया गया और लोग खुद से आ गए, खुद ही से आके चीजें बनाना शुरू कर दी और वो पता नहीं क्या क्या बना दिया।
हम्म हम्म।
अब इनको कौन सिखाएगा?
अच्छा माही, इसमें बहुत मज़ेदार चीज़ है, जैसे डिजिटल और सोशल मीडिया की मैं बात करूँ, Facebook है, इंस्टाग्राम और YouTube है, थ्री मोस्ट फेमस हाँ मीडियम है।
हाँ, सारे सारे मीडियम हमें इससे इंक्लूड कर लिया।
अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक पॉलिसी नई निकाली जिसको कहा जाता है मोनेटाइजेशन पॉलिसी।
हम्म।
ठीक है, मोनेटाइजेशन पॉलिसी में यह है कि जब आप कोई ऐसा कंटेंट बनाते हैं जो रियल नहीं है, जो फेक कंटेंट है, तो आपके पास एक ऑप्शन होती है और इनका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक सर्च इंजन होता है जो ढूंढता है कि क्या ये फेक न्यूज़ तो नहीं है। वो उसको फेक न्यूज़, स्पेशली जब आप ब्लॉग्स की बात करते हैं, रिटन टेक्स्ट की बात करते हैं, उसके बाद फिर सेकेंडरी आपके वी लॉग्स आते हैं, वीडियो लॉग्स की बात, वो उसको देखता है कि क्या ये फेक इन्फॉर्मेशन तो नहीं है।
ठीक है।
अगर वो फेक है तो वो आपको एक स्ट्राइक देता है, ठीक है, और स्ट्राइक ये है कि आपको एक एक जो वो एक मौका देता है कि आप अपने इस कंटेंट को ठीक कर लें, इसको डिलीट कर लें या एडिट कर लें।
ठीक है। सेम लाइक जैसे आपको Twitter देता है या ठीक है।
हाँ एग्जैक्टली। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अब थोड़ा पावरफुल हो रहा है, सर्च इंजन उसको ऑप्टिमाइज कर देता है कि आप फेक इन्फॉर्मेशन निकाल दें, वरना आपका चैनल बैन हो सकता है, आप ब्लैक लिस्ट हो सकते हैं। तो उस वजह से लोग जो है थोड़ा सा अब बेहतरी की तरफ आ रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता।
अच्छा, अब माज़रत के साथ मैं वो भी चीज़ें कहना चाह रही हूँ, जैसे आप किसी खेत में चले गए और पता नहीं वहाँ पे कोई लोग जो है वो, मैंने इतने मतलब अजीब अजीब चीज़ें देखी हैं, भैंस के साथ जाके अपने व्लॉग बनाकर अपलोड कर दिया, ठीक है, इस टाइप की चीज़ें भी है भाई, फन क्रिएट करना चाहते हैं लोग और वो कुछ और ही चीज़ निकल आती है।
हाँ। देखें, फन इज़ गुड। अब आप टॉप लिस्टिंग में देखें तो सबसे ज़्यादा जो अच्छे वीलॉग्स और ब्लॉग्स जा रहे हैं वो कॉमेडी के हैं, लोग एंजॉय करते हैं कॉमेडी को, लेकिन कॉमेडी में अच्छा कैलिबर होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है।
हम्म।
नंबर वन ये कि being a social responsible citizen, आप जो अपलोड कर रहे हैं वो आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप ऐसा कंटेंट अपलोड करें जिसको बच्चे से लेके बूढ़े लोग तक सब देखें, एंजॉय करें और उससे कुछ इन्फॉर्मेशन लें या फिर एक हैप्पी फील लें, ठीक है। अगर आप भैंस के साथ वीलॉग बना रहे हैं नो प्रॉब्लम, ठीक है, लेकिन वो ऐसा, वो फिर आपका वीलॉग एक फनी वीलॉग होना चाहिए कि ये भैंस है, इसका रंग काला है, तो आओ पूछते हैं कि इससे काला क्यों है। <laughs> तो मतलब ऐसा फनी बना दो कि लोग उसको देखें और as a humorous point of view से एंजॉय करें।
हाँ, ठीक।
हाँ
अच्छा, ये बताएं कि, अ, हदीका कैसे आइडिया जनरेट किया कि हमें एक व्लॉग बनाना चाहिए?
हाँ, माही आइडिया तो ऐसे कि हम लोग रेडियो भी करते हैं, उसके अलावा काफ़ी सारे इवेंट्स में भी जाना होता है, ट्रैवलिंग भी थ्रू आउट द टाइम जो है वो रहती है।
हम्म।
तो बस यही माइंड में आया कि फ़ोन अच्छा है तो ऑब्वियसली हमको भी स्टार्ट करना चाहिए। और जब रेस्टोरेंट में जाते है, है भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये है कि अगर प्रोफेशनली जो लोग कर रहे हैं तो इक्विपमेंट्स इसमें काफ़ी सारे जो हैं वो ज़रूरत होते हैं, कैमरा से लेके ड्रोन तक आप सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हो।
मतलब इसके लिए आपको कोई हैवी इक्विपमेंट की जरूरत नहीं है।
लेकिन अगर आपके पास सिर्फ एक अच्छा फ़ोन है तो आप उससे भी जो है अपना वीलॉग जो है वो बना सकते हैं बड़े अच्छे तरीके से। बना तो बहुत सारे लोग लेते हैं, लेकिन उसको आप प्रेजेंट कैसे कर रहे हो, उसमें काफ़ी सारी चीज़ें हैं, उसकी एडिटिंग है, उसमें आप जो है टेक्स्ट कहाँ कहाँ ऐड कर रहे हो, म्यूज़िक कहाँ कहाँ लगा रहे हैं, वॉल्यूम उसका अप डाउन कर रहे हैं, इमेजेस कौन कौन से लगा रहे हैं, उसको प्रेजेंट कैसे कर रहे हैं, और उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आप उसको कहाँ कहाँ शेयर कर रहे हो, क्योंकि जितने लोगों से आप शेयर करेंगे उसके बाद ही जो है वो वायरल होना स्टार्ट होगा।
हम्म, ठीक है,
और YouTube एक ऐसी कम्युनिटी है कि वो ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है आपके वीडियो को, आपके कंटेंट को पुश करती है लोगों की तरफ।
सही सही, ठीक।
जी बिल्कुल।
अच्छा, तो बात मेरी वही रहेगी कि आइडिया कैसे जनरेट हुआ फैसल, किस तरह से मतलब, अ, एक आइडिया आया कि हमें भी कुछ डिफरेंट करना है?
देखिए भाई, इसमें सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन इस आइडिया के पीछे जाता है पेंडेमिक को, ठीक है।
हम्म।
जब से पेंडेमिक स्टार्ट हुआ तो न सिर्फ हमने बल्कि काफ़ी सारे लोगों ने सोचा कि बीइंग एट होम हम क्या कर सकते हैं।
मतलब एक तो हम बहुत स्ट्रेस में आए घर में बैठ के, मतलब हमारे पास कुछ भी नहीं था सिवाय टेंशन लेने के।
हाँ, मतलब एग्जैक्टली, तो हमने कहा कि क्यों ना अपने सेंस ऑफ क्रिएटिविटी को इस्तेमाल करते हुए कुछ ऐसा करें जिससे हम बेनिफिशियल फेज़ में भी जाएं और लोगों को इन्फॉर्मेशन भी मिले। सो ब्लॉग्स और वीलॉग्स सबसे अच्छा आ, वो मौका था जो काफ़ी सारे लोगों ने इस पर काम किया, फ्रीलांसिंग पे काम किया और इससे बहुत अच्छा गेन किया। अब फ्रीलांसिंग में ये दो बहुत इंपॉर्टेंट कैटेगरीज हैं जिसमें इंस्टाग्राम है, आपका Facebook है, ब्लॉगिंग है, वीलॉगिंग है, YouTube है। बहुत से लोगों ने इस पर काम स्टार्ट किया and I am really happy कि बड़ा अच्छा काम हो रहा है और लोग उससे अच्छी अर्निंग भी कर रहे हैं। तो स्पेशली जो न्यू लोग इसमें आना चाह रहे हैं, मैं उनको बताता चलूँ।
कि एक क्रिएटिव सेंस अगर आपके पास है और एक अच्छा कैमरा या अच्छा फ़ोन और एक अच्छा माइक्रोफोन है तो आप लोगों को डेफिनेटली ये चीज़ स्टार्ट करनी चाहिए because in the longer run आपको पता है कि पेंडेमिक के साथ हमें जीना है और इसी को अगर आप फ्रीलांसिंग को आगे लेकर चलें तो आप अपना सोर्स ऑफ इनकम भी बना सकते हैं।
आप क्या डिफरेंट करें? चलिए अगर मैं आपसे पूछूं कि आप लोग क्या डिफरेंट कर रहे हैं?
देखिए, हम इंफॉर्मेशन तो सभी देते हैं, हम लोग इन्फॉर्मेशन लेके आते हैं exactly but in a humorous way.
हम्म।
हम मज़ाहिया, अभी रिसेंटली हमने एक ब्लॉग बनाया कि रिलेशनशिप गोल्स के ऊपर, कि रिलेशनशिप्स कैसे होने चाहिए आपस में, लाइफ के रिलेशनशिप्स, पार्टनर्स के रिलेशनशिप्स कैसे होने चाहिए, लेकिन हमने उसको बहुत फनी मोमेंट्स में क्रिएट
ठीक है, लाइक हम्म।
बिल्कुल।
किया। ठीक है, मतलब फनी रिलेशनशिप्स होते हैं कि रिलेशनशिप्स में प्रॉब्लम क्यों आ जाते हैं, किस तरीके से आते हैं, किस तरह रिजॉल्व करते हैं, एक ह्यूमरस वे में हंसी मजाक में हमने किया, तो हंसी मजाक को लोग एंजॉय करते हैं।
ठीक।
और वो एक कॉन्सेप्ट होता है ना, लर्न थ्रू फन, मतलब हंसी हंसी में सीख जाना। तो हमारा कॉन्सेप्ट वो है जो हमें डिफरेंट बनाता है।
सही। ठीक है, इसमें आपने क्या डिफरेंट कैरेक्टर्स भी यूज किए?
डेफिनेटली डिफरेंट कैरेक्टर्स को यूज़ किया, डिफरेंट लोगों से बात की, लोगों के ओपिनियन लिए, पोलिंग करवाई और पोलिंग का रिजल्ट्स फिर हमने बताया कि लोगों का ये होता है कि घर में अगर झगड़ा आ रहा है तो उसकी वजह क्या है, मतलब हस्बैंड को सॉक्स नहीं मिल रहे, तौलिया गंदा मिल रहा है, रात को खाना में नमक तेज है, वाइफ को खाना बनाना नहीं आता, हाँ खाना मि-, मिल ही नहीं रहा, <laughs> क्यों नहीं मिल रहा, सो नहीं पा रहे, वाइफ शोर बहुत करती है, बातें बहुत करती है, हाँ बच्चे बहुत तंग करते हैं, अपने पड़ोसियों के सबके बच्चे बहुत तंग करते हैं।
हम्म। हम्म। खाना ठंडा मिल रहा है, बच्चे बहुत तंग करते हैं आजकल।
तो मतलब इस तरह के हमने रिजल्ट्स निकाले और बड़ा अच्छा हमने उसमें लेके आए।
नहीं, मेरा पॉइंट जो ये बच्चों का था वो ये था कि क्योंकि बच्चे अब घर पे हैं और स्कूल नहीं जा रहे, तो माएँ तो जितना नहीं है दिन में वो रोज कहती है किसी तरह से स्कूल खुल जाए, और जो पेरेंट फादर है वो रात को जब घर आते हैं वो मजीद तंग होते हैं।
हम्म हम्म एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
ठीक है, और बच-, बच्चों ने एक तो जिसे कहते हैं ना हंगामा बर्पा किया हुआ है स्कूल ना जाने की वजह से।
और मैं तो ये रेकमेंड करता हूँ उन पेरेंट्स को कि जो जिनके बच्चे अभी स्कूल नहीं जा रहे, कि आप बच्चों को भी अच्छी तरीके से यूटिलाइज करके ट्रेन करके, अभी यूरोपियन कंट्रीज में बच्चों को बचपन से ही ट्रेन किया जा रहा है how to work on blogs and vlogs.
हम्म।
तो वो लिखते हैं, वीडियोस बनाते हैं अपने। आपने देखो कि छोटे छोटे बच्चे जिन्होंने अभी भी बोलना शुरू किया है वो टॉयज़ के वीलॉग्स बना रहे हैं कि ये हमारा नया टॉय है, इसमें चार टायर्स हैं, ये देखो, और उनके मिलियंस में व्यूज़ जाते हैं।
हम्म।
तो हमें भी अपने बच्चों को इस तरीके में ट्रेन करना चाहिए। एक तो बहुत हेल्दी एक्टिविटी है, क्रिएटिव सेंस बच्चों का बनता है और एक अच्छी, अ, जो है वो उनको करियर पाथ मिलता है।
मतलब हदीका जो मैं समझ पाई हूँ फैसल की बात से वो ये है कि वक्त चेंज हो गया, आपके अपने अपने बच्चों की तरबियत करनी है आपको, ठीक है।
बिल्कुल।
अब वो वाली माएँ मत बने कि हस्बैंड घर आया और सर पे दुपट्टा बांध के बैठ गई गुस्से में कि लो जी आज तो हमारे सर में दर्द था और घर बिखरा हुआ है। मतलब अब आपको खुद भी फिट रहना है और अपने बच्चों को भी कुछ डिफरेंट चीज़ें सिखानी है, कुछ क्रिएटिविटी जो है वो बच्चों को भी सिखानी है। अगर आप क्रिएटिव हैं तो आप बच्चों को सिखा सकते हैं और उसके लिए रिसर्च वर्क बहुत ज़रूरी है। अगर आप रिसर्च नहीं करेंगे तो आप कुछ भी नहीं करेंगे, एट द एंड बात यही है,
बिल्कुल।
ट्रू, बिल्कुल ऐसा है।
ठीक। और उसके बाद जब आप लोगों को दिखाएं तो प्लीज़ आप सोचें कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, आप क्या चीज़ पॉजिटिव चीज़ दिखा रहे हैं, बजाय इसके कि जैसे अब मैंने जिससे बात शुरू की थी कि हम बहुत ज़्यादा तंग हो गए हैं कि ऐसे थंबनेल आप बना देते हैं जिसका कोई फ़ायदा नहीं होता और उसके अंदर कुछ भी नहीं है देखने के लिए।
हम्म। बिल्कुल।
तो ये थी जी आज की बातें जिसे मैंने आपको डिस्कस करने के लिए बुलाया। बहुत शुक्रिया, थैंक यू कि आप लोग आए, हमें अच्छा लगा कि आप लोगों ने कुछ डिफरेंट चीज़ें जो है वो लोगों को बताई।
Thank you Mahi.
आखिर में कोई मैसेज देना चाहें प्लीज़ तो।
मैसेज यही है मेरी तरफ से तो कि आप लोग जो काम करें अच्छा काम करें, सोशली रिस्पॉन्सिबल होकर करें और लोगों को ऐसी अच्छी entertainment और इन्फॉर्मेशन दें, चाहे आप जिस टॉपिक पर भी काम कर रहे हैं, ताकि लोग उसको एंजॉय करें और उससे बेनिफिट लें।
सही, हदी का मैसेज।
मैं यही कहना चाहूँगी कि जितने भी यंगस्टर्स हैं जो काम करना चाहते हैं, आगे आना चाहते हैं, उनके अंदर वो पैशन है, लेकिन वो ड्यू टू सम रीजंस पीछे हट जाते हैं। लेकिन मैं सबसे यही कहूँगी कि आप गिव अप नहीं करें, आप आगे बढ़ें और उस चीज़ के लिए काम करें, तो इंशाल्लाह you will be successful one day.
इंशाअल्लाह। थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया आप लोगों का।
Thank you very much.
Thank you.
वेल जी, ये था आज का प्रोग्राम और इख्तिताम हदीका की बात से कि बहुत दफ़ा आप फेल होते हैं, लेकिन जब जब मेहनत करते हैं, स्ट्रगल करते हैं लाइफ में, तो आप अचीव कर लेते हैं। कोशिश करें कि लगन जो है वो अपनी जारी रखें, मेहनत जारी रखें। मेहनत करेंगे तो लाइफ में कुछ अचीव कर पाएंगे, वरना कुछ भी नहीं मिलेगा। अपना ख्याल रखें, इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी बशर्ते ज़िंदगी। अल्लाह हाफिज़ एंड फ़ी अमान अल्लाह।